नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्तित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्तो पूर्ण चाहनकारी को ले करके जी हाँ आप सभी जानते हैं कि जब भी हमारे जोडों में दर्द हो जाता है तो बहुत सारी परिशानियों का हमें सामना कर और खास करके बढ़ती उम्र के साथ ये समस्या हो ही जाती है आज कल ये एक आम समस्या बन गई है किसी के घुटनों में किसी की पीठ में किसी की बैक बोन की प्रोब्लेम बहुत सारे लोगों को दर्द की समस्या रहती है जोडों की तो कैसे हम इन से निजात पा सकते हैं क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए क्योंकि किन गलतियों की वज़े से ये दर्द होते हैं ये भी जानना बहुत जरूरी है कैसे हमें इन सब से निजात मिल सकती है इसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वाई सोबर है आप सभी के लिए जोडों का दर्द शरीर के किसी भी हिस्स में हो सकता है काफी समय बैठे रहने से सफर करने से या उम्र बढ़ने से हमारे घुटने अकड़ जाते हैं या दर्द करने लग जाते हैं जिसे हम जोडों का दर्द या ज्वाइंट पेन कहते हैं कभी कभी घुटनों के दर्द की वजह से पूरा पैर दर्द करने लग जा तो हडिया एक दूसरे से रगर खाने लग जाती है इससे सूजन दर्द एठन उत्पन होती है आईए जानते हैं सबसे पहले तो जोड़ों के दर्द के कारण के बारे में हड्यों में मिनरल यानि की खनीज की कमी का होना अर्थराइटिस साइटी का काल्टिलेज का घिस जाना खून का कैंसर होना उम्र बढ़ने के कारण हड्यों में मिनरल की कमी होना अब इसके लक्षनों को जानते हैं कि कैसे जानेंगे हम कि हम इस बिमारी के गिरफ्त में आ गये हैं या आने लगे हैं हड्यों और जोड़ों के दर्द के लक्षनों के बारे में जानते हैं चलने, खड़े होने, हिलने डोलने और यहां तक की आराम करते समय भी दर्द होना। सुजन और क्रेप्टिस चलने पर या गती करते समय जोडों का लौक हो जाना। जोडों का कड़ापन खास कर सुबह में या यह पूरे दिन रह सकता है। मरोड, वेस्टिंग और फेसीकुलेशन, अगर बुखार, ठकान और वजन घटने जैसे लक्षन हो तो कोई गंभीर, अंदुरूनी या संक्रामक बिमारी हो सकती है। आपको डॉक्टर से बात करनी चाहिए। अब हम आपको नुस्खे बता रहे हैं जिसके सहारे आप अपने जोडों के दर्द से छुटकारा पा सकते हैं। सबसे पहले तो हल्दी और अदरक की चाय। हल्दी और अदरक दोनों ही एंटे इंफ्लामेंटरी गुणों से भरपूर होते हैं और ये दोनों हमें जोडों के दर्द से भी छुटकारा दिला सकते हैं। दो गलास पानी आपको इसके लिए चाहिए होगा आधा चमच अदरक पाउडर चीहे होगा और आधा चमच हल्दी पाउडर चीहे होगा आपको। आप शहद भी ले सकते हैं मिथा के जगह पर चीनी न डाल करके उसकी जगह पे आप इसमें शहद का प्रयोग करें। ये नुस्खा बनाने की विधी जान लेते हैं हम दो गलास पानी को उबाल लीजिए और उसमें आधा चमच हल्दी और अदरक पाउडर डाल लीजिए और इस मिश्रण को 10-15 मिनट तक आग पर रहने दीजिए। इसके बाद इसमें आप शहद भी डाल सकते हैं और इस काड़े का आनंद आप दिन में दो बार ले सकते हैं एक दिन में दो बार सेवन करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके लिए बहतर रिजर्ट नजर आने लगे हैं और कुछी दिनों में रिजर्ट आपके सामने होंग लहसुन से जोडों के दर्द का इलाज कैसे करेंगे आये जानते हैं। लहसुन की दो कलियां रोज सुबह खाली पेट खाएं, सरसों के तेल में लहसुन की कलियां डाल कर भून लें और दिन में दो बार दर्द प्रभावित हिस्से पर इसका लेप लगाएं तथा मालिश करें इससे। इस विधी से आपको बहुत लाप प्राप्त होगा, आपके जोडों के दर्द में आपको रहत मिलेगी। इसके बाद लाल मिर्च पाउडर का प्रयोग जिहां जोडों के दर्द के इलाज के लिए लाल मिर्च का भी प्रयोग किया जाता है। लाल मिर्च का पाउडर भी जोडों के दर्द से रहत दिला सकता है आपको। एक कप नारि इसके अलवा निर्गुंडी से जोड़ों के दर्द का इलाज निर्गुंडी के पत्तों का दस से 40 मिलीलीटर रस लेने से अथवा सेकी हुई मेथी का कपड़चन चुन 3 ग्राम सुबह शाम पानी के साथ लेने से वात रोग में लाव होता है यह मेथी वाला प्रयोग घुट के लिए जो आज और शधियां लाए थे यह जोड़ों के दर्द से रिलेटर थी क्योंकि आप बहुत सारी लोगों को इसकी समस्या होने लगी है तो आप इससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो यह आपके लिए बेहद ही सस्ती सुलब यानि के आसानी से मिल जाने वाली होम नमस्कार दोस्तों